अपैरल्स मेड अप एंड होम फिनिशिंग के सभी स्टूडेंट्स को मेरा नमस्कार पिछले सेशन में हमने एक्स्प्लेंड फंक्शन ओफ वेरियस पार्ट एंड अटाच्मेंट ओफ स्विंग मिशीन का रिलेटिड पड़ा था आज हम युनिट टू स्विंग मिशीन टूल्स एंड इक्यूमेंट के बारे में पढ़ेंगे इसका सेशन है प्रैक्टिस ओप्रेटिंग ओफ सिंगल नीडल स्विंग मिशीन तो हम सबसे पहले इसके ओबजेक्ट पढ़ते हैं इस सेशन में चातर भविन प्रकार के डिफ्रेंट ओप्रेशन ओफ सिंगल नीडल स्विंग मिशीन के बारे में जान सकते हैं चातर डिफ्रेंट ओप्रेशन ओफ सिंगल नीडल स्विंग मिशीन के काम करने के तरीके सीख सकते हैं चात्र डिफ्रेंट ओप्रेशन ओफ सिंगल नीडल स्विंग मिशीन के उपियोग के वारे में सेख सकते हैं नेक्स्ट हम पढ़ते हैं इसकी इंट्रोडक्शन सिंगल नीडल लॉक स्टिच मिशीन की शॉर्ट है SNLS सिंगल नीडल लॉक स्टिच मिशीन उद्योग में सबसे लोगप्री और बहुमुखी सिलाय मिशीन है ये नमूना और उत्पादन कमरे में लगतार परिणाम उत्पादन करने के लिए डिजाइन किया गिया है लॉक स्टिच ने सीधे और सुरक्षित टांके कपड़े के नीचे की तरब से सुई में धागा और बौविन में धागा लॉक के रूप में सुरक्षित किया जिसमें प्रतेक बार सुई कपड़े से गुजरती है नेक्स्ट हम पढ़ते हैं टाइपस ओप स्विंग मिशीन सिंगल नीडल लॉक स्टिच मिशीन के कितने टाइपस हैं नमबर वन लॉक स्टिच मिशीन नमबर टू चेन स्टिच मिशीन नमबर थ्री ओवर लॉक स्टिच मिशीन नमबर फो कबर स्टिच मिशीन जिसमें ये अपर पार्ट दर्शाया गया है अपर पार्ट के कुछ इसमें फंक्शन्स दिखाए गये हैं जैसे कि प्रेशर फूट कंट्रोलर, थ्रेड, थ्रेड टेंशन डिस्क, थ्रेड, हैंड, बैक टेक लिवर, स्टिच डायल, नीडल, टेक अप लिवर, थ्रेड, स्प पार्ट्स ओफ सिंगल नीडल स्विंग मिशीन इसके पार्ट्स हैं Feed dog arm, feed dog, needle plate, throat plate, pressure foot, pressure foot bar, pressure regulator, pressure spring, hand lifting, leg lifter, weight cam, thread take up, lever, connecting rod, needle bar, needle, thread density, tension, stitch density regulator, back stitch liver, gear, pinion, main shaft, pump shaft, feed dog driven, shaft hook shaft, feed dog arm shaft, rotary hook, bobbin, bobbin case, hook finger, oil pump Next है, function of different parts of single needle swing machine तो इसमें हम इसके सारे functions पढ़ेंगे की कौन सा function क्या काम करता है Feed dog arm to hold the feed dog, feed dog to pass the fabric, needle plate, keep the needle on the middle point, throat plate to help to pass the fabric, pressure foot to produce pressure on the fabric, pressure foot bar to hold the pressure foot, pressure regulator to maintain the pressure, pressure spring to produce pressure on the pressure foot, hand lifter, pressure up down by hand, leg lifter, pressure down, up down by leg, weight cam to transfer motion from main shaft to thread take up lever, thread take up lever to pass the needle plate, connecting rod, connecting rod, connecting rod to transfer motion, needle bar to hold the needle, needle to from stitch, thread density, tension to maintain needle thread tension, stitch density regulator to maintain the stitch density, back stitch lever, four fabric forward backward movement, gear to transfer motion from main shaft to pinion, pinion to transfer motion from gear to palm shaft, main shaft to transfer motion from machine to weight cam, pump shaft to transfer motion from pinion to oil pump, feed dog driven shaft to transfer motion from connecting rod to feed dog, hook shaft to transfer motion from pump shaft to rotary hook, feed dog arm, feed dog arm, feed dog arm, feed dog arm, rotary hook to from stitch, bobbin to pass the bobbin thread, bobbin case to hold the bobbin, hook finger to hold the rotary hook, oil pump to supply the oil, next step, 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 number 1, 1, एक machine के लिए दो धागों की ज़रूरत होती है, एक सुई की और दूसरी एक बौविन की, two, 2. सिलाई में कपड़ों के उपरी साइड में सुई धागा और सिलाई में फैब्रिक के नीचे हिस्से में बौविन धागा सेट किया गया है 3. इस सिलाई मशीन में केबल लॉक स्टिच होता है 4. 4000 से 5000 रेबुलेशन पर मिनट आर पी एम में मशीन की गती होती है 5. हर मिशीन में एक सुई होती है 6. किनारे काटना सोचलित बौविन घुमाबदार 7. कम शोर, कम कमपन, के बिकेरन और परियावरन के अनुकूल 8. SPL साउंड प्रेशर लीवर आम तोर पर साथ से नो भाग होते है 9. सिलाई मिशीन में कपड़ा, शर्ट, जैकेट, सूट, ओवर कोट, बैड कवर, पर्दे, बच्चों के कपड़े, बैग, चमड़ा, उन, रसाइनिक फाइवर और कैनवस आधी कपड़े सिले जाते है 10. वर्किंग ओफ सिंगल नीडल स्विंग मिशीन इस चितर में आप देख सकते हैं कि ये कपड़ा कैसे स्टीच किया गया है इसमें अपर थ्रेड्स है और एक लोर थ्रेड है और बीच में ये कपड़ा है 10. मेंटेनेंस ओफ सिंगल नीडल लॉक स्टीच मिशीन रखर खाब भविन प्रकार के हो सकते हैं लेकिन निमिलिक्त प्रकार पहलूं में महतपूरण है 11. रोटीन मेंटेनेंस सनेहन और नियमित निरक्षन नियमित रखर खाब के घटक है 11. सनेहन सभी उपकरणों के लंबे जीवन और शेडियूल मेंटेनेंस इस प्रकार का रखर खाब 12. मशीन के पूरव निर्धारे तिथियों पर निरक्षन ओवर हॉल सनेहन और सर्विसिंग के लिए परदान करता है 12. मशीन का संचलन सभी घटकों को सफाई समानने रूप से इस मशीन पर की जाती है 12. इसमें मशीन को उसके सबसे छोटे घटकों में खोलना और सनेहन को पूरा करना शामिल होता है 12. इसमें अगला परिचे बताएंगे उसके लिए थैंक्यू